दोस्तों प्री टेस्ट का हम देख रहे हैं साइंस का पेपर। इससे पहले मैंने आपका मैथमेटिक्स का सॉल्व कर दिया है। देखिए आपके दो कंबाइंड पेपर आते हैं, पहले आपका मैथमेटिक्स एंड साइंस दो एक साथ में पेपर आया हुआ है। तो इसी तरह का आपका एग्जाम होने के चांसेस है कि आपको एक साथ में दो पेपर मिलेंगे और दो पेपर मिलेंगे तो आपको दोनों को सॉल्व करना होगा। तीन घंटे का समय आपको मिलेगा, डेढ़ घंटे का एक पेपर का और डेढ़ घंटे का एक पेपर, यानी कि जो पेपर आप पहले मिलेगा आपको पहला जो मिलेगा, जैसे मान लीजिए मैथ मिला तो मैथ को ही पहले आपको करना पड़ेगा डेढ़ घंटे में, ठीक है। और डेढ़ घंटे बाद में मैथ आपसे ले लिया जाएगा और फिर उसके बाद में साइंस जो है आपका वो डेढ़ घंटे में करना होगा। एक तो ये ऑप्शन है और दूसरा है कि आपको डेढ़ घंटे तीन घंटे टोटल इन दोनों पेपरों के लिए मिल जाए। आप चाहें तो डेढ़ घंटे में करें, चाहें तो एक घंटे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन को। इसके बाद में मैं आपको सोशल साइंस और इंग्लिश का पेपर जो इसके बचे हुए सारे के सारे मैं आपके प्री टेस्ट जो हो रहे हैं उनके सभी के सॉल्यूशंस बताऊंगा। और बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आए हुए हैं जिनको देख करके लगता है कि बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसिक्स क्वेश्चंस बहुत इस बार प्री टेस्ट में बेसिक बहुत अच्छा पूछा है। तो इसमें पहला पूछा गया है, यदि गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या आर और फोकस दूरी एफ हो तो क्या संबंध होता है। तो आपका मॉडल सेट नंबर वन में ही ये क्वेश्चन है, पहला ही क्वेश्चन शायद है ये। तो वहाँ पर आपको मिलेगा इसका answer R equals to two F, ठीक है। ये आपकी क्या होती है, एफ जो है एफ बराबर होता है आर बाई टू, ठीक है। यहाँ पर आपका जो एफ है वो आर बाई टू होता है, या फिर हम R R R equals to two F लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ये फॉर्मूला लिखा हो तो भी सही होगा। तो ऐसा फॉर्मूला आपका कहीं भी नहीं देखने को मिल रहा है, तो आपका जो है ये वाला फॉर्मूला इसी से बना हुआ है। यहाँ पे आप इसको गुणा कर देंगे इधर तो ये आ जाएगा टू एफ और यहाँ पे आर रह जाएगा, तो आर बराबर टू एफ इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में दूसरा क्वेश्चन है, वह दर्प कौन सा दर्पण है जो किसी वस्तु का प्रतिबिंब जो हमेशा काल्पनिक, सीधा और छोटा बनाता है, यानी कि वर्चुअल बनाता है, इरेक्ट बनाता है और डिमिनिश्ड बनाता है। तो वो आपका जो है कॉनकेव लेंस है, कॉनकेव मिरर है, यानी कि उत्तल दर्पण है। उसके बाद में तीन नंबर जो क्वेश्चन है, उस लेंस की क्षमता क्या होगी जिसकी फोकस दूरी एक मीटर है, यानी कि पावर आपको बतानी है लेंस की जिसकी फोकल लेंथ आपको वन मीटर दे रखी है। तो वन अपॉन जो है आपको जो है दूरी जो डिस्टेंस दी जाती है वो होता है आपका डिस्टेंस, यहाँ पे लिख देंगे डिस्टेंस, वो भी मीटर में होना चाहिए। तो वन अपॉन में ये आपका होता है जो क्या होती है पावर होती है डायोप्टर में, ठीक है। तो इसकी पावर पी हम निकालने के लिए हम क्या करेंगे, वन अपॉन में इसकी जो एक मीटर लिखी है तो एक मीटर कर देंगे, एक से एक कट गया, वापस एक आ गया, तो एक जो है इसका आ गया आंसर एक डायोप्टर। तो डायोप्टर थर्ड जो है ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे, सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए सु सुस्पष्ट दर्शक की अल्पतम दूरी यानी कम से कम दूरी आपको बतानी है, जो डिस्टिंक्ट विजन है उसके लिए एक यंग एडल्ट में, तो वो होती है मैक्स मिनिमम 25 सेंटीमीटर। 25 सेंटीमीटर से पास रखा हुआ कोई भी ऑब्जेक्ट आप नहीं देख सकते हैं। चाहें तो आप अपने हाथ में स्केल लीजिए, आपके ज्योमेट्री बॉक्स में है, और स्केल को आपकी आँख के बिल्कुल सामने रखिए, जैसे ये आँख है आपकी और इसी के बिल्कुल सामने आपको सीधा रखना है, पंद्रह सेंटीमीटर दूर उस स्केल से आप देखिए तो आपको कुछ भी पढ़, पढ़ने में नहीं आएगा, इस पेपर को आप नहीं पढ़ पाएंगे। उसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इसी में एक चीज़ और पूछी जाती है कि मानव नेत्र की जो है वो मैक्सिमम दूरी कितनी है, जो नॉर्मल विजन की जगह मैक्सिमम विजन आ जाए या कुछ भी आ जाए तो वहाँ पे जो मैक्सिमम पूछा जाएगा तो वो होती है इन्फिनिटी, अनंत आ जाएगा, अनंत, ठीक है। उसका पाँच नंबर क्वेश्चन है, मानव नेत्र अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करके विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तुओं को फोकस कर सकता है, ऐसा हो पाने का क्या कारण है? समंजन क्षमता, ठीक है। एकोमोडेशन जो है ये हमारी जो है इसको करती है, तो अपना आंसर नंबर टू करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो यहाँ पे है विभवांतर मापने के यंत्र को हम क्या कहते हैं, तो उसको हम कहते हैं वोल्ट मीटर। सभी को पता है device use to potential difference, तो that is known as volt meter. सात नंबर, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक यानी कि SI unit of electric charge वो होती है कूलम्ब। हमेशा चार्ज की जो यूनिट होगी वो हमेशा कूलम्ब होगी, वो भी इलेक्ट्रिक चार्ज की, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में नेक्स्ट जो है आवेश यानी कि आपका इलेक्ट्रिक चार्ज ही होता है। इसके बाद में जूल पर कूलम्ब निम्न में से किसके बराबर होता है, तो वोल्ट के बराबर होता है, ठीक है। चार्ज होता है, चार्ज क्या होता है, वोल्ट होता है, और वोल्ट की जो है जूल पर कूलम्ब होती है आपकी इक्वेशन, या फिर बोल सकते हैं हम इसका यूनिट, ऐसा ही मात्रक। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है वो पूछा गया है ए और बी दो प्रतिरोधों को पार्श्व क्रम में संयोजित किया जाता है तो समतुल्य प्रतिरोध कैसा होगा, यानी कि दो रेजिस्टेंस ए बी है और कनेक्ट किया गया है पैरेलल में, तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस जो होगा वो less to less than A and B होगा, है ना, प्रत्येक से कम हो जाएगा। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दस नंबर क्वेश्चन है, विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है। यहाँ पे फिर से एसआई मात्रक पूछा है तो उसका होता है वाट। पावर की बात पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, यूनिट ऑफ पावर। पावर होती है शक्ति वाट में, ठीक है। जैसे कि हमारे लाइट होती है घरों में तो कितने वाट की, बीस वाट की, चालीस वाट की ऐसे आती है, उनकी पावर है कि वो कितनी पावर है, जितनी ज़्यादा वाट होगी उतनी ज़्यादा रोशनी होगी। देखते हो आप जीरो वाट की बल्ब रोशनी कम देती है, दस वाट की ज़्यादा, बीस वाट की ज़्यादा, तो पावर उसको बोलते हैं। ग्यारह नंबर है, वह युक्ति जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में यानी मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है उसको बोलते हैं हम विद्युत मोटर। विद्युत मोटर में हम सप्लाई देते हैं इलेक्ट्रिकल का, और इलेक्ट्रिकल से विद्युत मोटर चलने लगती है, मोटर चलती है तो पानी आ जाता है। तो हमारा क्या हुआ, मैकेनिकल वर्क हुआ, ठीक है, हमें पानी भरना नहीं पड़ा, पानी अपने आप पहुँच गया। इसके बाद में नेक्स्ट जो है, प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति क्या होगी यदि इसकी दिशा प्रत्येक 0.01 सेकंड के पश्चात परिवर्तित होती है। ये बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछा है और घुमा के भी पूछा है। तो देखिए आपका प्रतिवर्ती धारा जो होती है जिसको हम बोलते हैं अल्टरनेटिंग करंट, तो वो उसको चल जब चलती है तो साइनोसॉइडल वेव में चलती है। पहले ऐसे चलेगी पर्वत, और पर्वत के बाद में वापस नीचे पर्वत अपनी सेम परछाई बनाएगी, फिर ऊपर आएगी, फिर परछाई उतनी बनाएगी, फिर उतनी ही आएगी।
तो इस तरह से जब ये चलती है तो इसका एक साइकिल जो है ऐसे जा कर के यहाँ पे कंप्लीट होता है इस जगह पे, ठीक है। फिर दूसरे की साइकिल यहाँ से जा कर के यहाँ पे कंप्लीट होती है, यानी कि एक बार ऊपर से नीचे आके वापस उसी लाइन पे जाना, ठीक है। तो यहाँ पे इसको इतना आने में केवल ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन लगता है और इसको दूसरा बार यहाँ पे आने में उतना ही लगेगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा zero point zero two total time लग गया इसको। और ज़ीरो पॉइंट टोटल टाइम जब लग गया इसने बोला है तो हमारी जो फ्रीक्वेंसी होती है वन अपॉन में निकाल लेते हैं, वन अपॉन में ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, इसको डिवाइड करोगे तो आ जाएगा फिफ्टी, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास फिफ्टी हर्ट्ज़। इसके बाद आते हैं तेरह नंबर, लघु पतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान जो है वो कैसा होगा, यानी कि जब इलेक्ट्रिक सर्किट फॉल्ट होगा, डिफ़ॉल्ट होगा, यानी कि at the time of short circuit, अगर ऐसा कुछ हो जाए घर में दो तार भिड़ जाएं तो सबसे ज़्यादा तो उनका बहुत वो बढ़ जाता है शॉर्ट सर्किट में, ठीक है, इंक्रीज़ हो जाता है क्योंकि नेगेटिव पॉजिटिव दोनों मिल जाते हैं। इसके बाद में जबकि उसको चार्ज इतना होता है कि वो जला देता है, आप देख सक, आपने देखा होगा कोई कभी फॉल्ट हुआ होगा तो वायर जल गया या कुछ जल गया। इसके बाद आते हैं हम चौबीस नंबर, सॉरी चौदह नंबर क्वेश्चन पे। अभिक्रिया दे रखी है F E two O three plus A two A L और ये दे रहा है आपको एल्यूमिनियम ऑक्साइड प्लस आयरन। ये किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो देखिए यहाँ पर विस्थापन हो रहा है। जब कभी भी आपका ए बी प्लस सी हो और ये मिल करके आपको यहाँ पर जो है आपका यहाँ पे आगे जब आपको मिले तो आपको मिले ए और प्लस बी सी, इस तरह से अगर आपको मिलता है तो ये होती है आपकी विस्थापन अभिक्रिया यानी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो देखिए यहाँ पर आपका एफ ई ओ के साथ है यानी ये भी है और ये बाद में इधर आकर के इसने देखो इधर इधर आया अकेला ये देखो यहाँ से आपका एफ ई है ना, एफ ई अकेला हो गया, इधर देखो ए अकेला हो गया, इधर देखो आप, ठीक है। इसके बाद में इसके बाद में आपका ए बी है यानी कि इसके साथ ओ था तो बी अलग हो गया, सी के साथ चला गया। तो बी कौन सा है, बी ये वाला है और सी कौन सा है, एल है, ए ए एल है, है ना, ये रहा सी, तो ए एल है तो इसके साथ चला गया। तो इसको एक बार डिस्प्लेस किया यानी कि अपनी जगह से विस्थापित कर दिया इसने दूसरे के पास में, तो ये विस्थापन अभिक्रिया हो गया, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन इसको बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो यहाँ पूछा गया है संक्षारण के कारण तांबे पर चढ़ने वाला परत जो है उसका रंग क्या होता है? तो कभी भी तांबे के परत के ऊपर जब जंग लगेगा, जंग वो होगा हरे कलर का, ठीक है। आप देखोगे, कभी देखा होगा तो ठीक है, नहीं देखा होगा तो तांबे के बर्तन पे आप देखना, अगर ऐसा जंग लगा होगा तो हरा होगा। उसके बाद में सोलह नंबर जो क्वेश्चन है, अभिक्रिया दे रखी है यहाँ पे C U O plus H two O और यहाँ पे ये किसका उपचयन हो रहा है? तो यहाँ पर जो कॉपर है इसमें से ऑक्सीजन हट रहा है, देखो यहाँ पे कॉपर अकेला आ गया, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, कॉपर का उपचयन हो रहा है। उसके बाद में आपका नेक्स्ट जो है सत्रह नंबर, निम्नलिखित में कौन संतुलित समीकरण है? तो यहाँ पे देखिए कार्बन प्लस ऑक्सीजन हमारे को क्या दे रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड। तो हमारे पास ये दूसरा नंबर समीकरण सही है, बाकी कोई भी मैच नहीं करेगा, आप मिलाओगे तो दोनों तरफ जो है अनबैलेंस आ जाएगी। इसके बाद में जिप्सम का रासायनिक सूत्र आपसे पूछा है, रासायनिक सूत्र सारे याद कर लेना अच्छी तरीके से, बहुत ज़रूरी है। जिप्सम का पूछ लेगा आपको, प्लास्टर ऑफ पेरिस का पूछ लेगा, तो उन सब चीज़ों को याद रखना। तो इसमें थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, अधिक संख्या में H प्लस आयन उत्पन्न करने वाले अम्ल क्या कहलाते हैं? तो उनको हम बोलते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड, यानी कि प्रबल क्षारक, जिसमें H प्लस आयन ज़्यादा होंगे। अगर ये H प्लस आयन ज़्यादा ना होके कम हो जाएंगे तो हम उसको क्या बोलेंगे, वीक एसिड्स, ठीक है, दुर्बल अम्ल। उसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया बीस नंबर में टमाटर में उपस्थित अम्ल है, तो वह है आपका सिट्रिक अम्ल और ऑक्सैलिक अम्ल भी होता है। देखिए ऐसा कई मैंने स्टूडेंट्स को देखा है कि वो टमाटर में मुझे एक दो स्टूडेंट ने कमेंट करके बताया था कि सर ऑक्सैलिक एसिड होता है, तो ये दोनों ही एसिड होते हैं। अगर ऑप्शन में दोनों है तो दोनों ही राइट है, आप सिट्रिक पे करोगे तो भी राइट हो और ऑक्सैलिक पे करोगे तो भी राइट हो, लेकिन एग्जाम में ऐसा मिसप्रिंट नहीं होगा, वहाँ पे जहाँ तक हो सकता है इन आंसर्स में से किसी एक को हटा दिया जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, कोई विलयन नीला लिटमस को लाल कर देता है, तो लाल करता है तो उसका पीएच का मान क्या है, चार आएगा, यानी कि सात से कम आएगा, कम होता है बिल्कुल, है ना, जब वो लाल करता है, और लाल से जब नीला करता है तो ज़्यादा आता है, तो उसमें हमारी कंडीशन अलग हो जाएगी। देखिए निम्न में से कौन अधिक क्षारीय होता है, तो क्षारीय सबसे ज़्यादा कौन होता है, जिसकी हमारी पीएच वैल्यू ज़्यादा होती है, तो पीएच वैल्यू यहाँ पे नौ है, यहाँ पे आठ है, यहाँ पे दस है, बारह नंबर जो है हमारा सही हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इसमें क्या पूछा गया आपसे, निम्न में से कौन उभयधर्मी ऑक्साइड का उदाहरण है, तो यहाँ पे आपको एम्फोटेरिक ऑक्साइड बताना है, तो एल्युमिनियम ऑक्साइड जो है एम्फोटेरिक होता है, A L two O three. उसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है चौबीस नंबर, इसमें पूछा गया निम्न में कौन अधातु द्रव्य, अधातु द्रव्य केवल ब्रोमीन होता है जो अधातु होते हुए भी द्रव्य है, ठीक है। इसके बाद में आपका पच्चीस नंबर है, एथिल का आपको, एथीन का आपको अणुसूत्र बताना है, तो एथीन होता है सी टू एच फोर, ठीक है। इसके बाद आते हैं हम, और ए इथेन है ये, हाँ, और इथीन, इथीन है ये, और इथेन होता तो सी टू एच सिक्स होता, याद रखना, अगर इथेन होता इथेन तो ये आपका सी टू एच सिक्स होता। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है छब्बीस नंबर, इसमें पूछा है आपसे निम्न में कौन संतप्त, संतृप्त हाइड्रोकार्बन का उदाहरण है, तो आपका प्रोपेन जो है एक संतृप्त यानी कि सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। इसके बाद में सत्ताईस नंबर है, मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है जो संबंधित किससे है, तो वो आपका उत्सर्जन से संबंधित है, आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर है, पादप में जाइलम किस लिए उत्तरदायी होता है, किसका रिस्पॉन्सिबल होता है ये, तो ये जल का वहन करता है, सबसे मेन इंपॉर्टेंट जल का वहन करता है। उसके बाद वो भोजन का भी वहन करता है, तो आपका मेन जो काम है उसका, अगर हम बोलें कि एक्चुअल फंक्शन क्या है, तो जल का वहन करना, ठीक है। भोजन के, भोजन यानी कि आपके जो वसा प्रोटीन्स वगैरह जो है भोजन के रूप में जाती है, वो उनको वहन करता है। उसके बाद उनतीस नंबर है, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है, तो आपको बताना है ऑटोट्रॉपिक मोड के न्यूट्रिशन के लिए क्या आवश्यक है। तो सूर्य प्रकाश भी चाहिए, जल भी चाहिए और आपको क्लोरोफिल भी चाहिए, तो तीनों चीज़ें चाहिए, तो चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ दीज. इसके बाद में तीस नंबर जो क्वेश्चन है इसमें पूछेगा मछली के हृदय में कितने कोष्टक होते हैं, तो ये क्वेश्चन पेपर आपका मॉडल सेट में आ चुका है, ये है चार, इसका आंसर पहले ही मॉडल सेट में शायद ये आपका क्वेश्चन है। उसके बाद में निम्न में से किसे लंबी सुद्रांत होती है, तो किसकी लंबी सुद्रांत होती है, तो वो होती है शाकाहारियों में, ठीक है। इसके बाद में आपका नेक्स्ट जो है आपका बत्तीस नंबर, मानव में भोजन का पाचन पूर्ण होता है, तो वो होती है छोटी आंत में, स्मॉल इंटेस्टाइन में। Thirty number, thirty three number है, एकल जीव प्लाज्मोडिया में किस विधि से जनन होता है, तो प्लाज्मोडिया में जो आपका मेथड है रिप्रोडक्शन का वो है मल्टीपल फिजन यानी कि बहुखंडन। इसके बाद में आपका नेक्स्ट जो है चौंतीस नंबर, यीस्ट किस विधि द्वारा अलैंगिक जनन, जनन करता है, तो इसमें आपका तो उसका बुडिंग यानी कि मुकुलन। उसके बाद में पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान कौन सी गैस मुक्त होती है, तो प्रकाश संश्लेषण में पौधे जो है आपका सी ओ टू लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, तो कौन सी गैस बनी हमारी ऑक्सीजन, ठीक है, तो थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद छत्तीस नंबर है, निम्न में कौन ऊर्जा का नवीनीकरण स्रोत है, तो जो है सूर्य है, सूर्य ऊर्जा का स्रोत हमेशा रहेगा, बाकी कोयला खत्म हो सकता है, प्राकृतिक गैस और पेट्रोलियम खत्म हो सकते हैं। सैंतीस नंबर जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जैव मात्रा ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है, तो ये आपका जो है नाभिकीय ऊर्जा, ये जैव मात्रा में नहीं आता, बाकी लकड़ी, गोबर और कोयला ये सब चीज़ें आपके जैव में आती हैं। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, विकासीय दृष्टिकोण से हमारी किससे अधिक समानता है, यानी कि हम एवोल्यून, जब हमारा एवोल्यूशन हुआ है तो इसमें कॉमन टर्म हमारा किससे जुड़ता है, तो वो जुड़ता है चिंपैन चिंपैंजी से, आपका एक नंबर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट जो है थर्टी नाइन नंबर, पराग कोश में होते हैं, तो एंथर कंटेंट्स क्या करता है, पोलन ग्रेन यानी कि परागकण, थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी नंबर है, निम्न में से कौन सा एंजाइम कार्बोहाइड्रेट्स का पाचन करता है, तो वो होता है एमाइलेज, आपका जो लार में पाया जाता है, लार का ही एक हिस्सा है एंजाइम का, तो आपका ये फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो ये थे चालीस प्रश्नों के आपके उत्तर। अगर आपको फिर भी डाउटफुल लगता है, कोई उत्तर में संदेह है, तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके आपको उस, उसको सुधरवा सकते हैं, राइट आंसर बता सकते हैं, हम उसको वेरीफाई करेंगे, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और बाकी आपके जितने भी मॉडल पेपर्स हैं वो मैंने डाल दिए हैं। अब ये आपके प्री टेस्ट जो चल रहे हैं उनके पेपर हैं, प्री टेस्ट जो आपके एग्जाम से पहले होते हैं यानी कि प्री बोर्ड के, के द्वारा, तो उसको आप प्री टेस्ट बोलिए या प्री बोर्ड बोलिए, जो बात एक ही है, क्योंकि आपका पैटर्न जो है चालीस प्रश्नों का ये और एमसीक्यू क्वेश्चन ही है। और बाकी बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, अच्छे क्वेश्चन है। इसके बाद में आपको मैं एसएसटी का सॉल्व करके दिखाऊंगा और इंग्लिश का सॉल्व करके दिखाऊंगा, उनको देख लेना आप। इसके पीछे पीछे उन वीडियोस को भी डाल दूंगा। Thank you very much, have a good day.